एबीपी न्यूज देख रहे हैं आप और झारखंड का जो पॉलिटिकल सस्पेंस है वो अलग ही पॉइंट पर पहुंच चुका है और पॉइंट टू पॉइंट हर एक डॉट को कनेक्ट करने के लिए हम आपको बताते चले राज्यपाल क्या सोच रहे हैं, न्योता क्यों नहीं मिल रहा है, इसका इंतजार। लेकिन इंतजार के साथ प्लान बी भी चल रहा है। प्लान बी ये है कि विधायकों को जो 43 विधायक रांची में सर्किट हाउस में मौजूद हैं वहां से शिफ्ट किया जाए हैदराबाद, जहां पर मौजूद हैं ये विधायक सर्किट हाउस उस जगह का, और वहीं पर अभिषेक हमारे सहयोगी मौजूद है। इसके साथ दीपक रावत ईडी ऑफिस के बाहर खड़े हैं। इस वक्त स्क्रीन को समझा दूं मैं, जहां पर लगातार पूछताछ चल रही है। दूसरी तरफ आप देखिए, आशीष से हमने थोड़ी देर पहले अपडेट ली कि हैदराबाद की तैयारी है, वही जगह है जहां पर इन विधायकों को सेफ रखा जाए। लेकिन ये सारी चीजें कहां से प्लान और प्लॉट की जाए, वो जगह दिल्ली है जहां मौजूद है जैनेन्द्र। आखिर कांग्रेस किस तरीके से एक के बाद प्लान बी के एग्जीक्यूशन के लिए तैयारी कर रही है, क्या कुछ जानकारी आपके पास है जैनेन्द्र, जरा समझाएं।
बिल्कुल, अभी जैसा आशीष ने बताया हैदराबाद से कि हैदराबाद में कांग्रेस की सरकार है और झारखंड में कांग्रेस गठबंधन में शामिल है, ऐसे में कोई किसी भी प्रकार की टूट ना हो इसकी पूरी कवायद चल रही है। सभी विधायक, जैसा हमारे सहयोगी लगातार बता रहे हैं, इकट्ठे हैं सर्किट हाउस में और वहां से हैदराबाद लेकर जाने की तैयारी है। देखिए, साफ तौर पर कांग्रेस और जेएमएम को लगता है कि हेमंत सोरेन की जो गिरफ्तारी हुई है ये सरकार गिराने की कवायद है और चूंकि बहुमत जेएमएम कांग्रेस गठबंधन के पास है, ऐसे में सारी एक्सरसाइज इस बात को लेकर चल रही है कि किसी भी सूरत में सरकार ना गिरे। और Champai soren जिन्हें विधायक दल का नेता चुना जा चुका है जेएमएम का, गठबंधन की तरफ से उन्हें मुख्यमंत्री के तौर पर पेश किया गया है, शपथ का इंतजार किया जा रहा है और उसमें देरी हो रही है। कांग्रेस ये कह रही है कि बगल के राज्य बिहार में एक हफ्ते पहले ही सुबह Nitish Kumar जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इस्तीफा दिया पहले गठबंधन से और दूसरे गठबंधन के साथ शाम को उन्होंने शपथ ले ली। सवाल ये उठा रही है कांग्रेस कि फिर झारखंड में ऐसी क्या देरी हो रही है। कांग्रेस लगातार आरोप लगा रही है कि सारी कवायद जो है वो सरकार गिराने की है और वो गंभीर आरोप राज्यपाल से लेकर के बीजेपी पर।
बिल्कुल जैनेन्द्र, देर ना हो जाए, लेकिन कितनी देर और उस देर से उस देर का खामियाजा कोई भुगतना नहीं चाह रहा है, इसीलिए प्लान बी के साथ तैयारी चल रही है। देखिए इस वक्त झारखंड का जो सियासी ड्रामा उस पर सस्पेंड, सूत्रों के हवाले जो हमारे पास बड़ी खबर आई है, एमएलए को पहले राजभवन ले जाने की तैयारी है। देखिए इस वक्त सर्किट हाउस में 2 बसेस तैयार हैं, 43 विधायकों के होने का दावा किया जा रहा है। उसमें से जानकारी ये आ रही है कि हैदराबाद जाने से पहले विधायक जा सकते हैं राजभवन। हालांकि हेमंत सोरेन अपनी लेटर के साथ मीटिंग में सारी चीजें एक तरफ दावा पेश करके ईडी दफ्तर पर जाते हैं, लेकिन वहां से राजभवन से न्योता नहीं आ रहा है कि यहां आकर के वो शपथ ले पाए। सीधा रुख करते हैं अभिषेक का। अभिषेक के पास जानकारी इस वक्त ज्यादा है, भीतर से जो छन छन के आ रही है। अभिषेक, क्या ये बस की तैयारी एयरपोर्ट की तरफ ना मुड़ने की राजभवन की तरफ है? कितनी चांसेस, कितनी प्रोबेबिलिटी है इसकी?
देखिए, अभी जो हमें जानकारी मिली इस बात पर विचार किया जा रहा है, भीतर जो बैठक चल रही है कि पहले राजभवन जाया जाए, उसके बाद एयरपोर्ट जाया जाए। राजभवन जाने का मकसद सीधा सा है कि राज्यपाल पर दबाव बनाना, और ये दबाव बनाना कि 47 की संख्या बताई जा रही है कि 47 एमएलए हमारे पास हैं, जो कि कल Champai soren की अगुवाई में जो राज्यपाल को जो दावा सौंपा गया उसमें 47 सिग्नेचर्स थे। तो यही कहा जा रहा है कि 47 एमएलए हमारे पास हैं, तो इसके बाद भी सरकार बनाने का न्योता क्यों नहीं दिया जा रहा है, क्यों गवर्नर अभी तक कुछ कम्युनिकेट नहीं कर रहे हैं? इस बात को लेकर के यहाँ से जो बसें हैं ये पहले राजभवन जा सकती हैं और राज्यपाल से मिलने के बाद, या अगर मिलने का मौका ना मिले तो वहां पर दबाव बनाने के बाद, प्रदर्शन करने के बाद वहां से एयरपोर्ट की ओर जा सकते हैं। इस बात की यहाँ पर संभावनाएं हैं, इस बात की यहाँ चर्चा चल रही है। और एक बात मैं आपको और बता दूं, hemantsoren की जो कॉपी है जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की है रिट, वो भी हमारे पास है। उसमें उन्होंने 47 का जिक्र भी किया है और ये कहा है कि उनको रात 10।
बिल्कुल बिल्कुल अभिषेक, इस पर डिटेल्स हम जरूर पहुंचाएंगे दर्शकों के पास, लेकिन बड़ी जानकारी है, जिस जगह पे आप खड़े हैं वो सर्किट हाउस है और 43 विधायकों का उस गेट के पीछे होना और उस गेट से निकल करके राजभवन जाना या एयरपोर्ट जाना, ये इस वक्त बहुत निर्णायक है। इस पर निगाहें टिकी रहेंगी। इस एक तरफ दिल्ली से कांग्रेस की क्या रणनीति है, हैदराबाद में शिफ्टिंग की क्या तैयारी है, ये तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे दिलचस्प मोड़ पर झारखंड की राजनीति।
ABP news आपको रखे आगे।